नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime Tv और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी। रुख करेंगे मध्य प्रदेश की बड़ी खबरों की ओर। Sagar के देवरी कला में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बीजेपी प्रत्याशी के पक्ष में एक विशाल जनसभा को संबोधित किया। सीएम ने इस दौरान सरकार की उपलब्धियां गिनाई और विरोधियों पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने जनता से प्रत्याशी के लिए आशीर्वाद भी मांगा। इस दौरान उन्होंने कहा कि देवरी में अगर विजय प्राप्त होती है तो क्षेत्र में काफी विकास किया जाएगा। इस दौरान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ये भी कहा कि मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार नहीं बनी और कांग्रेस की सरकार बनती है तो कमलनाथ सारी योजनाएं बंद कर देंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान मंच से उतरकर जनता के बीच बैरिकेड अलग कर जनता से मिले और लाडली बहनों से आशीर्वाद मांगा। वहीं मुख्यमंत्री देवरी की सभा में पैसे पर भीड़ लाने की बात भी कही जा रही है। बताया जा रहा है कि 300 रुपए प्रति व्यक्ति के हिसाब से ये भीड़ जुटाई गई है। रुख करेंगे अगली खबर का, जहां पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ ने खुरई में चुनावी जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि मुझे यहां आकर ताज्जुब हो रहा है, मैं खुरई में आया हूं या अत्याचार और या भ्रष्टाचार का केंद्र में। उन्होंने कहा कि मुझे जानकारी मिली है कि प्रदेश सरकार का अत्याचार यहां पर सबसे ज्यादा है। मैं अत्याचारियों और भ्रष्टाचारियों को बताना चाहता हूं कि जिन्होंने यहां पर अत्याचार और भ्रष्टाचार किया, आपको गुलाम माना है। मैं उन सभी को चेतावनी देना चाहता हूं कि 40 दिन बाद कमलनाथ के न्याय की चक्की चलने वाली है। शिवराज सिंह चौहान को 18 साल बाद बहनें याद आई और कर्मचारी याद आए और वो अब उन्हें प्रलोभन देने का काम कर रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि वो जगह जगह जाकर भूमि पूजन करते हैं, अपनी जेब में नारियल रखे रहते हैं और जिस सड़क का उद्घाटन करने जाते हैं वहां पर इनका नारियल फूटता तक नहीं है, बल्कि सड़क ही फूट जाती है।
और आपने सुन लिया मैंने क्या कहा है। आज आम जनता की आवाज उठ रही है। आम जनता अब इंसाफ चाह रही है, न्याय चाह रही है। एमपी में कितनी सीटें आनी? चलो, मैं ये मध्य प्रदेश के मतदाता तय करेंगे।
मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में राजनीतिक दलों के स्टार प्रचारक भी सभाएं करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसी क्रम में गुरुवार को हाई प्रोफाइल विधानसभा सीट सुरखी के जैसी नगर में बीजेपी प्रत्याशी गोविंद सिंह राजपूत के समर्थन में ज्योतिरादित्य सिंधिया ने चुनावी जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने पूर्व सीएम कमलनाथ और दिग्विजय सिंह पर भी जमकर तंज कसा। उन्होंने कहा कि इस जोड़ी के साथ मैंने 20 साल बिताए हैं, क्या लाजवाब जोड़ी है। एक बड़े भाई है तो दूसरे छोटे भाई हैं और मन से एक कहता है मैंने अपनी पावर अटॉर्नी दूसरे को दे दी है, जितनी मुझे गालियां मिल रही हैं वो ये बटोरेंगे। साथ ही उन्होंने भाजपा सरकार की उपलब्धियां गिनाई। इसके साथ ही उन्होंने दिग्विजय सिंह के शासनकाल की याद भी जनता को दिलाई कि सड़क नहीं थी, बिजली नहीं थी, लोग सिंचाई को परेशान होते थे, लेकिन भाजपा सरकार के शासनकाल में जब बिजली भी है, सड़कें भी हैं और सिंचाई परियोजनाएं भी अब चल रही हैं।
राजमार्ग में, स्टेट हाईवे में हमें ढूंढना पड़ता था कि गड्ढे कहां खत्म होता है और सड़क कहां से शुरू होती है। सुर्खी से Sagar का हाईवे दम लगा के होई शाह दच का अनुभव करते होई शाह करके लोग जाते थे। Sagar से भोपाल का हाईवे।
2 लाख रुपया तक का कर्जा माफ कर देंगे। आपने कहा था बिजली का बिल हाफ कर देंगे। आपने कहा था महिलाओं के समूह का कर्जा माफ कर देंगे। आपने कहा था युवाओं बेरोजगारों को 10-10 हजार रुपया भत्ता देंगे। अरे क्या दिया आपने और आपकी कांग्रेस सरकार ने? ये जैसी नगर की जनता, सुर्खी की जनता पूछना चाहती है, ये जवाब देना होगा कांग्रेस।
आदर्श आचार संहिता के पालन के लिए लाइसेंसी हथियार जमा करने के निर्देश के बावजूद ग्वालियर विधानसभा चुनाव कई लोगों ने अभी तक अपने हथियार जमा नहीं किए हैं। इसकी वजह से निष्पक्ष और शांतिपूर्वक मतदान प्रभावित हो सकता है। जिला निर्वाचन कार्यालय की सिफारिश पर अब पुलिस ने लगभग आधा दर्जन ऐसे लोगों पर आर्म्स एक्ट और धारा 188 के तहत प्राथमिकी दर्ज की है, जिन्होंने निर्धारित समय तक अपने हथियारों को थाने में जमा नहीं कराया था। वहीं पुलिस अधीक्षक राजेश चंदेल का कहना है कि अब उनके हथियार अवैध हथियारों की श्रेणी में आ चुके हैं, इसलिए उनके खिलाफ आर्म्स एक्ट के तहत कार्रवाई की गई है। गौरतलब है कि जिला प्रशासन ने विशेष परिस्थितियों में ही लाइसेंसी हथियारों को उसके धारकों को अपने पास रखने की अनुमति दी थी, लेकिन कई लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने बिना कारण के अपने हथियार आर्म्स डीलर या पुलिस के पास जमा नहीं कराए हैं।
हथियार जमा नहीं किए थे, उसका कोई खास कारण भी नहीं था और इन लोगों पे हमने कार्रवाई करी है, आर्म्स एक्ट की भी कार्रवाई करी है और इन पर 188 की कार्रवाई भी की है। तो कोई भी व्यक्ति जो इसके पास लाइसेंसी हथियार है वो जमा करा दे, अनटिल अनलेस के पास उसकी छूट है, तो वो सभी को ध्यान में रखना है।
ग्वालियर में विधानसभा के भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी प्रद्युमन सिंह तोमर का चुनाव प्रचार है। इस क्रम में उन्होंने वार्ड 8 में जनसभा की है। उन्होंने चार शहर का नाका, विजयनगर, दुर्गा विहार समेत कई कॉलोनियों में जनसंपर्क करके लोगों से वोट मांगा और उनका आशीर्वाद भी मांगा है। खबर अनूपपुर से है, जहां पुलिस ने कोतमा थाना में एक व्यापारी के घर और गोदाम से भारी मात्रा में रिहायशी इलाके से 360 किलो विस्फोटक पदार्थ बरामद किए हैं। ये विस्फोटक अवैध भंडारण करके बिक्री किया जाना था। वहीं राहुल अग्रवाल नाम के व्यवसायी के मकान बरामद विस्फोटक 360 किलोग्राम के हैं और इसकी 3,50,000 रुपए कीमत बताई गई है। आरोपी को पुलिस ने हिरासत में लिया है और जांच शुरू कर दी है।
अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक शहडोल जोन डीसी Sagar ने बताया कि बारूद के संबंध में लाइसेंस की मांग की गई तो राहुल लाइसेंस नहीं दिखा सका। इसके बाद तलाशी के दौरान वहां 9 सफेद रंग की प्लास्टिक की बोरियों में काला रंग का विस्फोटक पदार्थ बरामद हुआ। हर बोरी का वजन 40 किलोग्राम था।
या फिर ऐसी कोई चीज आती है जिससे कि किसने खरीदा ये सिद्ध होता है, किसने बेचा, तो ये सब चीजें देखी जाएंगी। अभी विवेचना
ये आरोपी कहाँ पर जेल में? अभी पुलिस पूछताछ के लिए रखी है, अभी उसमें जो है हिरासत
मतलब पुलिस कस्टडी में है अभी, क्योंकि इसमें 3 वर्ष का पनिशमेंट का है।
खबर ग्वालियर से है, जहां थाना क्षेत्र के रानीपुरा में गुरुवार को उस समय हड़कंप मच गया जब एक किराना कारोबारी ने दूसरे कारोबारी को गोली मार दी। घटना के बाद आरोपी लाखन राठौर अवैध हथियार के साथ मौके से फरार हो गया। आपको बता दें कि लाखन राठौर की कोटेश्वर रोड पर किराने की दुकान है। उसके यहां घायल मुकेश प्रजापति कमेटी डालता था, लेकिन किसी कारण से मुकेश प्रजापति पिछले कुछ दिनों से अपनी कमेटी नहीं भर रहा था। इसी को लेकर मुकेश और लाखन में पहले भी विवाद हुआ था। उस समय मुकेश ने कुछ दिन की मोहलत ले ली थी, लेकिन रानीपुरा में गुरुवार को अचानक लाखन राठौर कट्टे के साथ पहुंचा और उसने मुकेश को देखते ही गोली मार दी। गोली लगने से मुकेश गंभीर रूप से घायल हो गया और परिजनों से अलग रह रहे मुकेश के घर वालों को जब घटना की जानकारी लगी तब वो उसे घायल हालत में जयारोग्य अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां मुकेश का इलाज किया जा रहा है। घायल मुकेश के बेटे का कहना है कि लाखन ने पैसे के विवाद में उसके पिता को गोली मारी है और उनके बीच कोई भी रंजिश नहीं थी। गोलीबारी की खबर मिलते ही कंपू पुलिस अस्पताल पहुंच गई, जहां पुलिस अधिकारी ने गंभीर रूप से घायल मुकेश प्रजापति के बयान को रिकॉर्ड किया है।
लाखन राठौर, कोटेश्वर मंदिर, चामुंडा माता मंदिर के सामने दिव्यांश किराना स्टोर उसकी दुकान है।
वजह क्या, क्यों क्यों मारी?
वजह उसके यहाँ पत्ती डालते थे, कुछ पत्ती किसी कारण बस पत्ती का पेमेंट लेट हो गया।
हाँ,
लेट होने के कारण उसने गोली चलाई है।
तुम्हारे पिताजी कहाँ पर रहते हैं?
मेरे पिताजी रानीपुरा में रहते हैं, उनका दूसरा मकान गंगा विहार में बना था।
दीपावली से पहले ग्वालियर पुलिस ने शहर के लोगों को एक बड़ा तोहफा दिया है। पुलिस ने पिछले 2 महीने में गुम 151 मोबाइल बरामद कर उनके मालिकों को सौंप दिए हैं। ये मोबाइल देश के अलग अलग राज्यों से बरामद किए गए। एसपी राजेश सिंह चंदेल ने बताया कि पुलिस के साइबर सेल ने सितंबर और अक्टूबर में गायब 151 मोबाइल फोन बरामद किए हैं। इनमें एप्पल जैसी महंगी कंपनियों के साथ ही अलग अलग कंपनियों के मोबाइल हैं। इनकी अनुमानित कीमत 35,48,000 के करीब है। ये मोबाइल कारोबारी से लेकर शासकीय सेवा में काम कर रहे कर्मचारी, स्टूडेंट और महिलाओं के भी हैं। वहीं पुलिस अधीक्षक द्वारा मोबाइल ट्रेस करने वाली टीम को पुरस्कार करने की भी घोषणा की गई है।
तो हमारे एडिशनल SP Rishikesh Meena, Siyaz, Nagendra, Amar Singh Sikarwar और जो प्रभारी साइबर सेल है रजनी, इनकी टीमें पिछले 2 महीने से जो चीज़ों को लगातार मोबाइलों को ट्रेस कर रही थी, जिनकी गुमशुदगी की सूचनाएं आ रही थी, तो करीबन 151 मोबाइल जब्त हुए हैं और करीबन 35 लाख से भी ज़्यादा की कीमत के हैं। और इसमें सभी तरह की कंपनियों के मोबाइल हैं, Apple, Realme, Samsung, Redmi, MI, इन सब की कंपनियों के मोबाइल हैं। और ये पिछले एक महीने से लेके साल भर तक के मोबाइल हैं जो अलग अलग टाइम पे गुम हुए थे।
ग्वालियर शहर के गोला का मंदिर थाना क्षेत्र के नारायण विहार कॉलोनी का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में एक युवक को कुछ लोग हॉकियों से पीटते हुए नजर आए, लेकिन पिटने वाला युवक कौन है और किस कारण से उसकी पिटाई की जा रही है, साथ ही हमलावर कौन है, इसके बारे में फिलहाल कोई पुख्ता जानकारी नहीं मिल सकी है। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने जांच पड़ताल शुरू कर दी है। वहीं वायरल वीडियो 2 दिन पहले का और नारायण विहार कॉलोनी का बताया गया है। पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों ने वायरल वीडियो की सच्चाई का पता लगाने का निर्देश दिया, जबकि अधिकारियों का कहना है कि फिलहाल उनके पास किसी ने शिकायत नहीं की है, लेकिन पुलिस जल्द इस पूरे मामले का खुलासा करेगी, क्योंकि जिस तरह से मारपीट की जा रही है वो कानून व्यवस्था और पुलिसिंग के लिए बड़ा चैलेंज है। आपको बता दें कि 42 सेकंड के वायरल वीडियो में एक युवक की लात घूंसों और हॉकियों से पिटाई की जा रही है। युवक इधर उधर चीखता हुआ भाग रहा है और खास बात यह है कि सरेराह हो रही मारपीट की इस घटना में कोई पीड़ित युवक को बचाने की कोशिश भी नहीं करता हुआ नजर आया।
ये जो आरोपीगण हैं, इन्होंने एक नशा मुक्ति केंद्र वहाँ चला रखा है, जिसका शायद कोई वैधानिक कागज़ हमको अभी नहीं मिला है। और वहाँ से इनका विवाद हुआ, जो पड़ोस में रहने वाले परिवार है, और उन्होंने उन लोगों से मारपीट करी। उनको उनमें से कुछ को एक आध को घर पे ले आए, उसके पीछे उनका परिवार जब आ गया तो उसको भी बंधक बना लिया, उनके साथ मारपीट की गई। तो पुलिस ने प्रकरण पंजीबद्ध किया है, हम लोग इस पर कार्रवाई कर रहे हैं।
खबर राजगढ़ से है, जहां सुठालिया तहसील के टोडी संकुल के शासकीय माध्यमिक विद्यालय निवारा में शिक्षकों द्वारा समय से 4-5 मिनट पहले ही स्कूल में ताला लटका दिया जाता है। शिक्षकों का कहना है कि बच्चे घर जाने की जिद कर रहे थे तो छुट्टी कर दी गई। वहीं स्कूल के प्रिंसिपल का कहना है कि हमारे स्कूल में नहीं बल्कि पूरे राजगढ़ जिले में 4 बजे से पहले ही छुट्टी हो जाती है। जबकि ब्लॉक शिक्षा अधिकारी दिलीप शर्मा का कहना है कि मामले की जांच कराई जाएगी, जबकि जिला शिक्षा अधिकारी करण सिंह भिलाला का कहना है कि सभी स्टाफ को नोटिस जारी किया जाएगा। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Prime Tv.